रामनगर मुक्तिधाम में विद्दुत शवदा ग्रिह बनकर तयार हो चुका है और अपनी लोकारपन की बाट जुरा है ये विद्दुत शवदा ग्रिह दुर्ग जिला का पहला शवदा ग्रिह होगा जो विद्दु से चलने वाला होगा जीले का पहला विद्दू शवदाग्रह भिलाई के रामनगर मुक्तिधाम में बनकर तयार हो चुका है इसके लिए शेट सहीत कमणा निर्मान किया जा चुका है मशीन इंस्टॉलेशन की प्रक्रिया भी पून की जा चुकी है विद्दू सप्लाई के लिए ट्रांस्फर्मर भी लगाई जा चुका है विद्दू तो शवदाः में शवदाः की प्रक्रिया की बात करें तो आदे घंटे मी या प्रक्रिया पून हो जाएगी अस्थी आदी प्राप्त करने के लिए और आदे घंटे का समय लगेगा पुरा प्रोसेस अगर देखें तो एक घंटे में शवदाह एवं अस्थी संग्रहन की प्रक्रिया पून हो जाएगी परियावरण के दृष्टी कोण से भी या विद्धूत शवदाग्रह पहुँ उपयोगी है लकडी और कंडे के अभाव में भी इसकी प्रक्रिया जारी रहेगी तथा कम मात्रा में लकडी और कंडे की खपत होगी दिन में यदि इसके शवदागी प्रक्रिया को समझे तो दस खंटे में आठ से दस शवदा हो पाएंगे बारिश की दिनों में भी यह काफी कारगर सावित होगा क्योंकि इन दिनों अधिकतर लकडी और कंडे के बारिश में भीगने की संभावना अधिक हो जाती है इसको चालू करने के लिए कुछ प्रक्रिया ही शेथ रखी है इसके बाद इसे अतिशिक प्रारंब कर दिया जाएगा विद्धु शवदाग्रह के नियमान कारे में लगभग बावन लाख रुपे का खर्च हुआ है इसके संचालन एवन संधारन के लिए एजनसी दो साल तक काम करेगी तता इसमें मेंटिनेंस रखेगी इसके अलावा इसके संबंदित प्रसिक्षण भी कर्मचारियों को दिया जाएगा एक तरह से यह आधनिक विद्धु शवदाग्रह होगा जो की भिलाई में अपने तरह का पहला शवदाग्रह होगा यहां लकडी और कंडे से होने वाले खर्च की अपेक्षा पैसे की बचत होने की संभावना जताई जा रही है करोना काल में शवद की अधिक संख्या मुक्तिधाम में आने को देखते हुए यह निर्ने लिया गया और इस विद्धुत शवदाग्रह का निर्मान कराए गया और अब यह पूंड़ता बन कर तयार है शिक्र ही इसे प्रारम कर दिया जाएगा देखे नगरपलिक निगम भिलाई शेतर अंतरगत राम नगर के मुक्तिधाम में जो है वो विद्धु सवदाग्री जिसकी स्थापना की गई है मानी आयत महदा मानी महाप और महदा ने इसका निक्षन किया है और यह जो यूनिट है वह अलिक्टिशिटी के माध्याम से चले जिसके लिए ट्रांसफर्मर इत्यादी लगाए जा चुके है यह दि इसकी बात करें तो लगभग जो है आधे घंटे के बीतर में सवदा की प्रक्रिया हो जाएगी और एक घंटे की बीतर में जो है अस्तिया शंग्रहन के जो कारिये हैं वह हो जाएंगे इस प्रकार से 10 घंटे जो सभाई लगे गा उसमें 10 जो है ऐसे सवदा की प्रक्रिया हो पाएंगी और नगरपनिक्यम विलैच्षेत्रम में यह पहला रामनगर के मुक्तिधाम में इस विद्दूच शौदा ग्रह का निरिक्षन निगमाईत रोहित व्यास इवं महाप और निरचपाल ने किया है और इसे आम जन्वानस और परियावरंड के लिए बहु उपयोगी भी बताया है ग्रैंड एसेन निउस की लिभिलाई सेशन तो शर्मा की रिबोट